नमस्कार, हमारी खास पेशकष में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ नमिता सश्टेव। Diabetes यानी मधु में एक Metabolic Disorder है। इसका सबसे बड़ा कारण है आज की जीवनचैली। ये सबसे तेजी से बढ़ती हुई, ज्यादा लोगों को गिरफ्त में लेती हुई एक बिमारी है। सही इलाज और समय पर नियांतर न होने पर ये जानलेवा साबित होती है। Diabetes शरीर को खोकला कर देती है। Diabetes होने पर Heart Attack का खत्रा कई गुना बढ़ जाता है। ये Kidney, Liver और Heart पर बुरा असर डालती है। जिससे Heart Attack, Liver और Kidney फेल तक हो सकती है। ये Nervous System को भी खराब करती है। जिससे Neuropathy और Retinopathy कहते है। और इससे आँखों की रोशनी चले जाने का भी खत्रा होता है। जिससे अंधापन हो सकता है। Diabetes का दुष्प्रभाव Nervous System पर पड़ता है जिससे नसे खराब हो जाती है। और शरीर के हिस्से सुन पर जाते है। आज भारत में तकरीबन 5 करोड से ज्यादा लोगों को Diabetes है। इसलिए अगर भारत को Capital of Diabetes कहा जाए ना तो उसमें कुछ गलत नहीं होगा। निकट भविश्य में दुनिया के जादतर Diabetic Patients भारती हो सकते हैं। Diabetes कितनी खतरनाग विमारी है। इसका अंदाजा आप इसी तथे से लगा सकते हैं कि हर 1.5 मिनट में एक व्यक्ति की मौत Diabetes संबंदत कारण से हो जाती है। Diabetes निरंतर उमर के दायरों से बाहर निकल रही है। और यहां तक कि बूरों के साथ साथ अब ये युवाओं को भी अपनी चपेट में ले रही है। Diabetes के कारण शारीरिक कमजोरी भी आ जाती हैं जिससे आपके दामपत्य जीवन पर भी प्रभाव पड़ता है। लेकिन अब आपको Diabetes के कारण चिंतित होने की विल्कुल जरूरत नहीं क्योंकि अब आपके पास है Diabetes की सबसे असरकारक और सबसे लाबदायक आउशिधी, Diab Clinic Diabetes के भायंकर दुश परिणामों और महंगे इलाज को द्यान में रखकर संजीवनी आयूरवेदा श्रम, वर्षों तक गहन, अनुसंधान और खोज के बाद आप तक लेकर आए हैं सर्वोत्तम प्राकरतिक आउशिधी, Diab Clinic Diab Clinic पुराने से पुराने डाइबिटीस को भी प्राकरतिक रूप से नियंत्रित करती है, आपको फिर से एक सामाने जीवन चीने में मदद करती है आप भी इनके शोद एवं जानकारी का लाब उठाएं पहले Diab Clinic को राज रोग कहा जाता है, जो सिर्फ अमीरों को ही होती थी लेकिन अब हम देखते हैं कि Diab Clinic गरीब व्यक्ति को भी होई है क्योंकि आज हम सब के जीवन में स्ट्रेस बहुत ज्यादा है और स्ट्रेस, Diabetes का मुख्य कारण है खान पान और जीवन शैली में बदलाव अधे का रामदा एक जीवन का सबसे पहला दुश्प्रबाव पेट पर ही पड़ता है जिसके कारण पेट में मौझूद पैंक्रियास से इंसुलीन कस्राफ बंद हो जाता है जिससे खाने के माध्यम से मिलने वाली शुगर ग्लूकोज में नहीं बदल पाता है जिसके फ्लस्वरूप खून में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है इसे हम Diabetes या मदू में कहते हैं ऐलोपेथी में Diabetes का सही और सठीक इलाज नहीं है इसलिए ऐलोपेथी ने इसे लाइलाज घोशित कर दिया लेकिन प्रकृती में हर बिमारी का इलाज है निरंतर, अध्यन, पनुसंधान और खोज के बाद संजीवनी आयूरवेद राश्टरम आपके लिए लाए है Diab Clinic Diab Clinic के नियमित प्रयोग से आपका शुगर लेवल बिना किसी साइड एपेट के लंबे समय तक कंट्रोल में रहेगा जी हाँ, Diab Clinic के आयूरवेदिक कोनों से युक्त आउशधिय तत्व शरीर में पहुझ कर पैंक्रियास को फिर से सक्रिय करने और इंसिलिन का सिक्रीशन बढ़ाने में मदद करते हैं जिससे शुगर और स्टार्ज की मात्रा नियंत्रित हो जाती है और शुगर लेवल धीरे धीरे सामानने के स्थर पर आ जाता है डायब क्लीनिक खोंट है आयुरवेदिक वह सुरक्षित है इसमें किसी प्रकार का भस्म ये हेवी मेटल जैसा पारा, सीसा उत्यारी का उप्योग नहीं किया गया इसमें इंजोमेडिक इंस्ट्रैक्शन द्वारा जानी मानी सुरक्षित, जड़ी बूटियों और और शिद्ये दत्वों का कॉंबिनेशन लिया गया जैसे करेला, तेजपत्ता, मेथी, नीम, गुडूची, हल्दी, आमला, अशुकन्था विजे सार, विजे सार पेंट्रियास के पीटा सेल्स को फिर से सक्रिय बनाता है, और ये कोई दवा भी ऐसा करने में सक्षा नहीं गुडमार पेंट्रियास को इंसुलीन बनाने में सहायता करता है और इससे मीठे की क्लेरिंग भी कम होती है मेथी मेथी की अध्यन में डाइबेटीज विरोधी कुल पाए गए शिलाजीत पेंक्रियास की कोशिकाओं को पुने जीवित करता है और ये शरीर के अन्य अंगों को भी डाइबेटीज से होने वाले नुक्सान से बचाता है इसलिए आज डाइबेटीनिक की मांग पूरे व करना चौथा डाइबेटीज का संपूर्ण और प्राकेते को प्चार ना अपना डाइबेटीज कंट्रोल करने के लिए आप सही खानपान और जीवन शेली अपना है डाइबेटीज के लक्षणों को पहचाने जिन में प्रमुग हैं ज्यादा प्यास लगना बार बार डाइबेटीज हो सकता है पूचे भारत के अलग-अलग राज्यों, शेहरों और गाव में लोग उठा रहे हैं निरंतर अध्यन, अनुसंधान और खोज के बाद संजीवनी आयूर वेदाश्रम आपके लिए लेकर आए हैं प्रकृती का बरदान, डाइब क्लिनिक, जिसका नियमित प्रियोग आपके शुगर लेवल को बिना किसी साइड इफेक्ट के लंबे समय तक नियंत्रित रखता है इसका मुल्य है मातर 2100 रुपए, टिलिब्री चार्ज इस एक्स्ट्रा अब नॉर्मल रहती है, सही कमो तो डाइब क्लिनिक ने मुझे नया जिवन दान दिया है बाजार में मिलने वाली अंग्रेजी दवाईयों के बहुत भयंकर साइड इफेक्ट हो सकते हैं अब आप बताईए, जिन दवाईयों के इतने भयंकर साइड इफेक्ट हों, वो दवाईयां आप खाएंगे ही क्यों इसलिए डाइबटीज को कंट्रोल करने के लिए आप संजीवनी आयुर्वे राश्रम की डाइब क्लिनिक ही लीजे ये 100% नाचरल है और 100% प्रभावशाली भी है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है इसी के साथ-साथ यही एक मात्र ऐसी ओशदी है जो डाइबटीज के कारण होने वाले अन्या विमारियों को नियंत्र तरकने में भी साहयक है डाइब क्लिनिक डाइबिटीज का बहुत सरल सस्ता और प्राकरतिक इलाज है अगर आप भी डाइबिटीज से पीडित हैं और दबायों और इंसुलिन पर निर्भर हो गए हैं तो आप भी डाइब क्लिनिक का इस्तिमाल कीजिए और डाइबिटीज को हमेशा संतलित रखिए। इसलिए मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे भी डाइबिटीज हो सकती। एक दिन ऐसे ही शुगर टेस्ट करवाया तो पता चला कि मुझे भी शुगर। मीठा खाना छूट गया, फल भी छूट गया, चाय तक छूट गया। डाइबिटीज के लिए दवाई वगरा लेती रहती थी, लेकिन कुछ दिनों बाद शुगर फिर से बढ़ जाती थी। करीबन तीन महीने पहले संजीवनी आयूए दाश्ट्रम की डाइब क्लीनिक मंगवाई थी। और इससे मुझे डाइबिटीज में बहुत रिलिए थी। प्रकृती का बरदान डाइब क्लीनिक जिसका नियमित प्रियोग आपके शुगर लेवल को बिना किसी साइड इफेक्ट के लंबे समय तक नियंत्रित रखता है। इसका मूल्य है मात्र एक्की सो रुपए। टेलेबिटी चार्जिस एक्स्ट्रा। मेरा गार्मेंट एक्सपोर्ट का बिस्निस है। पिछले 15 साल से ओफिस में एक ही जगे बैठे बैठे मेरे शरीर में शुगर लेवल बढ़ गया। अब उसकी वज़े से मुझे धेर सारी देवाईय लेने पड़े। और शरीर अंदर से खोकला हो गया। माइंड में इतनी टेंशन रहने लगी थी कि कई बार तो ओफिस आने में भी बड़ी घबराट सी होती थी। हर समय ये लगता था कि पदनी कब मेरा दम निकल जाए। मुझे कल का होशनी था और पल की खबर नहीं थी। लेकिन मैंने जब से डायब क्लिनिक इस्तमाल किया है तब से मेरी शुगर कंट्रोल है। ना तो उतनी धकावट रहती है और ना उतनी कमजोरी रहती है। मुझे पूरा विश्वाश है कि जब तक डायब क्लिनिक मेरे पास है मेरा शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। आप चाहें तो डायब क्लिनिक हमारी वेब साइट पर भी ओडर कर सकते हैं। डायबटीज का पता ना चलना, उसके कंट्रोल में ना आने का सबसे बड़ा रिजन ये है कि इसके लक्षन इतने नॉमल होते हैं कि हम या आप इन पर ध्यानी नहीं दे पाते हैं। समझ में नहीं आता कि हमें आखिर ज्यादा प्यास या फिर ज्यादा भूब क्यूं लग रही हैं। पर एक बार अगर डाइबटीज आपके शरीर में आ गई तो फिर धीरे धीरे आपकी बॉड़ी को ये कमजोर बनाती चली जाती हैं। जिसका नतीजा हाट अटैक, किर्नी फेलिया, आखों की रोशनी का कम हो जाना के रूप में हमारे सामने आता है। अगर भारत की बात की जाए, तो आज तकरीबन 5 करोड से ज्यादा लोगों को डाइबटीज है। इसलिए भारत को Capital of Diabetes भी कहा जाता है। जब पेट में मौझूद बैन क्रियास से इंसुलिन का स्राव बंध हो जाता है, जिससे खाने के माध्यम से मिलने वाली शुगर, ग्लूकोस में नहीं बदल पाती। फल सुरुप खोन में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है, जिसे हम Diabetes या मधु में ही कहते हैं। Diabetes में मेडिसन लेने के साथ साथ अपनी डायट का भी खास तोर पर ध्यान रखना होता है। Diabetes में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, चलिए। यह जानते हैं Dietician मिनाक्षी दूबे से। Diabetes में लोगों की डायट इस्त्रकार होनी चाहिए, कि जिसमें कार्बोहाइडरेट कम और प्रोटीन और फाइबर्स जादा हो। पर मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कहूंगी, कि आप कार्बोहाइडरेट फूरा हटा दे। यहाँ पर हमारे lifestyle modification का रोल आता है उधारन के लिए। जैसे कि आप ब्रेट खाते हैं तो उसमें वाइट ब्रेट ना खाकर आप ब्राउन ब्रेट ले लीजिए। राइस में वाइट राइस ना लेकर आप ब्राउन राइस लीजिए। फूट्स में भी चीकू, आम, पाइनएपल जैसे फूट्स को एवाइट कीजिए। इसके बज़ाए आप पपीटा, ओरंज, ग्वावा, एपल आधी ले सकते हैं। डाइब क्लिनिक के लिए प्राकर्तिक वाह समकून अपचार है। टांकिय। सो मुच डॉक्टर दूबे इतने यूसफ़ूल टिप्स देने के लिए। विसे दुनिया भर के हजारों लोगों ने डायब क्लिनिक से डायबटीस को नियंद्रित किया है और अपनी जिंदगी में फिर से खोशियां पाई हैं अगर आप भी डायबटीस से परिशान हैं तो स्क्रीन पर दिये गए नमबस पर अभी इसी वक्त फोन ठाकर कॉल कीजिए डायब क्लिनिक में आपको मिलते हैं 60 कैपसूल का पैक और 50 ml कॉंसेंट्रेटिड ड्रॉप कॉंसेंट्रेटिड ड्रॉप भोजन से पहले लें यह आपके शरीर के पाचत सिस्टम एवं पैनक्रियास को एक्टिवेट करतीता है जो भोजन में ग्रहन की गई शुगर और स्टार्च को नियंत्रिक करने में मदद करती है डायब क्लिनिक का ही कैपसूल भोजन के बाद दिन में दो बार लें एक महीने के अंदर ही आप अपने शुगर लेवल में चेंजिस देखेंगे डायबटीस के प्राक्रितिक इलाज के लिए आप जितनी देर करेंगे बिमारी उतनी ही गंबीर होती जाएगी इसलिए देर बिलकुल न करें देरी करने पर शरीर के महतकून अंगों पर घातक प्रभाफ पड़ सकता है डायबटीस के प्राक्रितिक उपचार के लिए आज ही दिये गए नमबस पर फोन मिला कर डायब क्लिनिक अपने घर पर मंगवाईए और याद रखे संजीवनी आयरुविदाश्ट्रम डायब क्लिनिक का कोई साइड एफेक्ट नहीं है डायब क्लिनिक आउशिदी है एक और इसके फायदे है अनेग डायब क्लिनिक के अद्भूत आउशिदीय गोन आपके शरीर में पहुँच कर शुगर की मात्रा को कंट्रोल करते हैं अगर आप भी डायब क्लिनिक लेना शुरू कीजे वो भी आज से ही ये डायब क्लिनिक यानी मधुमय का सबसे प्रकृतिक और सबसे असरदार इलाज है जो आपको फिर से सामान्या और स्वस्थ जीवन देने में मड़त करता है मुझे पूरा विश्वाश है कि जब तक डायब क्लिनिक मेरे पास है मेरा शुगर लेबल नहीं बढ़ेगा डायब क्लिनिक से अपनी शुगर घटाएं यानी अपनी उम्र बढ़ाएं मैं पहले की तरह आप सब कुछ खाते हूँ और खुश भी रहते हूँ डायब क्लिनिक डायबेटीज की सब से अच्छी दवाई है और इससे शुगर भी कंट्रोल में रहते है आज डायबेटीज की पेशिंट्स में वो लोग भी शामिल है जो छोटे शेहरों और गाउं मे रहते हैं जिनके पास इलाज और महेंगी दवाईयों के लिए पैसे तक नहीं है इन सभी जरूरतमन लोगों को ध्यान में रखकर संजीवनी आयुरवेदाश्रम, गहन शोध और अनुसंधान के बाद ही आपके लिए प्रकृति का वर्दान डायब क्लिनिक लाए है ताकि आप सभी को सस्ता एवं सरल और सफल उप्चार मिल सके आप भी अपनी डायबिटीज को प्राकृतिक रूप से कंट्रोल में रखने के लिए अभी ओडर करें संजीवनी आयुरवेदाश्रम की डायब क्लिनिक इसका मूल्य है मात्रब एकीस सो रुपए टिलिब्री जार्जेज एक्स्ट्रा आप चाहें तो डायब क्लिनिक हमारी वेब साइट पर भी ओडर कर सकते हैं